Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो आपका बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये Co-curricular कोर्स जो होता है आपका BA second year third semester में आप लोगों ने जो पढ़ा, आपने बीए फर्स्ट ईयर में फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर में पढ़ा, इसी प्रकार से बीए सेकंड ईयर के फोर्थ सेमेस्टर में आपको क्या पढ़ना है। आप लोगों के बहुत कमेंट्स आ रहे थे कि सर जी co curricular BA fourth semester में आपको क्या पढ़ना है, आप बता दीजिए चतुर्थ सेमेस्टर में क्या हमको पढ़ना है अनिवार्य प्रश्न पत्र के रूप में। बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे, व्हाट्सएप पर एसएमएस बहुत सारे आ रहे थे आपके, तो मैंने सोचा कि इसका भी सिलेबस आपको दे दिया जाए। आपको बता दूं कि ये Co-curricular आपका कोर्स है, देख सकते हैं यहाँ पर सेमेस्टर फोर का, यानी कि चतुर्थ सेमेस्टर का, चौथे सेमेस्टर का, तीन सेमेस्टर की परीक्षाएं आपकी लगभग हो चुकी हैं, दो तीन विश्वविद्यालय की परीक्षाएं बची हुई हैं, उनके लिए ऑलरेडी वीडियोस हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट में पड़ी हुई हैं, आप उन वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा। कोर्स टाइटल क्या है आपका, यानी कोर्स का आपके नाम क्या है, physical education and yoga के बारे में आपको पढ़ना है, जिसको हिंदी में क्या बोलेंगे, शारीरिक शिक्षा और योग। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं खास करके ये एक प्रकार से ये प्रश्न पत्र आपका अनिवार्य वाला है, इसको पास करना कंपलसरी है। सौ नंबर का Objective टाइप का प्रश्न इसमें पूछा जाता है, सौ के सौ प्रश्न आपको इसमें करने होते हैं, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। और ख़ास करके उनमें से आप अगर चालीस परसेंट से ऊपर नंबर पाते हैं तो आपको पास कर दिया जाएगा। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो कुल मिलाकर के ये पेपर बड़ा ही अच्छा एक प्रकार से पेपर होता है आपका, और ये खास करके सबको पढ़ना होता है, आप चाहे बीए में हैं, चाहे आप B.Sc में हैं, चाहे B.Com में हैं, सबके लिए होता है Co-curricular कोर्स। ठीक है, आप देखेंगे यहाँ पर ईयर क्या है आपका, यहाँ पर यहाँ पर आपका सेकंड ईयर दिया होना चाहिए, यहाँ पर गल, गलती से लिख गया, सेकंड ईयर physical education का ये है, फोर्थ सेमेस्टर का है। ठीक है, ये बात ध्यान रखिए, physical education and yoga आपको पढ़ना है। आइए देखते हैं कौन कौन से टॉपिक्स या आपका जो सिलेबस है वो क्या है। सबसे पहले मैं अंग्रेजी में आपको यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ, उसके बाद में अभी हम हिंदी में मैंने लिख रखा है विस्तार से, जिस प्रकार से हमने सोशियोलॉजी या अन्य सब्जेक्ट का लिखा हुआ था उसी प्रकार से हिंदी में मैंने एक एक चीज़ों को लिखा है अच्छे तरीके से। मैं आपको आसानी से अभी समझाऊंगा हिंदी वाले में। आप अंग्रेजी वाले कुछ छात्र हमारे साथ बहुत सारे लोग जुड़े रहते हैं, तो उनके लिए खास करके इंग्लिश में आप देख लीजिए। आप पहली इकाई के अंतर्गत क्या पढ़ेंगे, physical education. आपको बता दूं इसमें केवल चार इकाइयां हैं, उन्हीं चार इकाइयों के बारे में पढ़ना है। सबसे पहली इकाई आपकी physical education में, पहली इकाई के अंतर्गत आपको क्या पढ़ना है, Meaning physical education का, डेफिनेशंस, ईएम एंड ऑब्जेक्टिव्स, इसके अलावा misconception about physical education. इस प्रकार से यहाँ पर आप अंग्रेजी में सारी चीज़ें आप देख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, नीड्स हो गया आपका, Importance हो गया physical education का, स्कोप यानी विषय क्षेत्र हो गया, physical education in modern society, इसके अलावा physical education relationship with general education, इसके अलावा physical education in India before independence, इसके अलावा physical education in India after independence, यानी कि स्वतंत्रता के पहले का एक प्रकार से physical education के बारे में जानना है, और स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद में आखिरकार physical education की क्या स्थिति रही है उसके बारे में जानना है। ठीक है, इसके बाद में ही आपको इकाई दो के अंतर्गत क्या पढ़ना है, concept of fitness and wellness, ठीक है। फिटनेस और वेलनेस का Meaning यानी अर्थ समझना है, Definition परिभाषा, Importance महत्व को समझना है, फिटनेस एंड वेलनेस के बारे में चीज़ें थी। इसके अलावा मतलब फिटनेस एंड वेलनेस की ही Meaning, Definitions, Importance के बारे में जानना है। इसके अलावा कंपोनेंट्स ऑफ फिटनेस, फिटनेस के जो तत्व होते हैं उनके बारे में, factors affecting fitness and wellness को उनको जो प्रभावित करने वाले तत्व होते हैं उनके बारे में, ठीक है। इसके अलावा Weight Management यानी एक प्रकार से जो Weight Management का मतलब क्या होता है आपका वजन प्रबंधन, ठीक है। अभी मैं हिंदी में इन चीज़ों को समझूंगा, Meaning समझनी Weight Management की, Definition समझनी है, ठीक है। और इसके अलावा ओबेसिटी देखना है, खास करके meaning and definitions of obesity, ठीक है, ये सब हमको चर्चा करनी है। इसके अलावा अगर बात की जाए, इसके अलावा आपका है cases of obesity, management of obesity, ठीक है। इसके अलावा health problems due to obesity, ठीक है। ओबेसिटी माने होता है मोटापा, तो मोटापे के बारे में आपको जानना है, तो यहाँ पर इन चीज़ों के बारे में समझना। अभी मैं चर्चा कर रहा हूँ हिंदी में विस्तार से समझेंगे, ठीक है। इसके अंतर्गत लाइफ स्टाइल के बारे में समझना है। लाइफ स्टाइल यानी कि जो जीवन शैली होती है उसका अर्थ क्या है, उसकी परिभाषा, importance of lifestyle, factors affecting lifestyle, role of physical activity in the maintenance of healthy lifestyle, इन सभी के बारे में समझना है। इकाई नंबर तीन में हमको पढ़ना है yoga and Meditation के बारे में। yoga and Meditation में हमको क्या पढ़ना है, हिस्टोरिकल एस्पेक्ट ऑफ yoga, इसके अलावा डेफिनेशंस yoga का, टाइप्स, स्कोप, Importance, इन सभी yoga का ही Importance, yoga का स्कोप, योगे के yoga का टाइप, इसके अलावा yoga का Definitions, इन सभी को जानना है। इसके अलावा yoga relation with mental health and value education, इसके अलावा हमको आगे पढ़ना है yoga relation with physical education and sports. इसके अलावा Definitions ऑफ आसना मतलब आसन, difference between asana and physical exercise, इसके अलावा definitions of classification of pranayama, ठीक है, प्राणायाम के बारे में आपसे पूछ रहा है। इसके अलावा difference between pranayama pranayama and deep breathing, ठीक है। इसके अलावा जो है अगला पॉइंट आपका है प्रैक्टिकल। प्रैक्टिकल में जैसे कुछ व्यवहारिक चीज़ें हैं, जैसे कि आसन हो गया, सूर्य नमस्कार हो गया। इसके अलावा सूर्य नमस्कार के बाद में आपका क्या हो गया भाई, सूर्य नमस्कार के बाद में आपका हो गया जैसे कि भुजंग हो गया, ठीक है, भुजंग आसन भी एक होता है। इसके अलावा <coughs> भुजंग आसन के बाद में आपका नौकासन होता है। इसके अलावा आपका हलासन, ठीक है, वज्रासन, ठीक है, पद्मासन, शवासन, इसके अलावा आपका है मकरासन, फिर एक अगला है आपका धनुरासन, ठीक है। इसके अलावा फिर ताड़ासन, इसके अलावा फिर आप देखते हैं प्राणायाम, अनुलोम और विलोम जिसको आप बोलते हैं, तो इसको समझना है, तो उन चीज़ों के बारे में जानेंगे। इसके अलावा इकाई नंबर चार में आपको पढ़ना traditional games of India. Traditional जो गेम्स हैं उनमें खास करके उनकी मीनिंग को समझेंगे पहले, फिर उसके जो आ, कई सारे जो गेम्स हैं ट्रेडिशनल गेम, जैसे कि गिल्ली डंडा हो गया, कबड्डी जो है कंचा हो गया, स्टापू हो गया, ठीक है, गुट्टे हो गया, इन सभी खेलों के बारे में। और इसके अलावा आप देखते हैं importance and benefits of traditional games, ठीक है, उसके इंपॉर्टेंस को, बेनिफिट्स को जानना है। इसके अलावा how to design traditional games, उसकी डिज़ाइन को समझना है और कैसे करते हैं। इसके अलावा रिएक्शन इन physical education के बारे में जानना पड़ेगा, यानी उसकी मीनिंग के बारे में, डेफिनेशंस के बारे में, रिएक्शन के, सॉरी रिक्रिएशन के, रिक्रिएशन का एक प्रकार से क्या मतलब होता है भाई, मनोरंजन, ठीक है, ध्यान रखेंगे। Scope and importance of मतलब कि रिक्रिएशन, ठीक है। इसके अलावा general principles of recreation, types of recreational activities. इसके अलावा जो है अगला है आपका aerobics and Zumba fit India, मतलब कि एरोबिक्स एंड जुबा। और ख़ास करके यहाँ पर आप देख सकते हैं फिट मूवमेंट जो इंडिया का रहा खास करके उसके बारे में चर्चा करनी है हमको। तो ये इतना जो आपका सिलेबस है इसके बारे में हम जानेंगे और विस्तार से चर्चा करेंगे। अब मैं हिंदी में इन सिलेबस को विस्तार से जानने का प्रयास करता हूँ, समझता हूँ कि आखिरकार किस तरीके से हम इन चीज़ों को समझ सकते हैं और किस दृष्टि से हमारे लिए, और ख़ास करके हमको क्या क्या पढ़ना होता है उसको हिंदी में अगर आप जानेंगे तो जो और बेटर तरीके से आप समझेंगे। अंग्रेजी में तो मैंने आपको समझा दिया। तो यह था आपका सिलेबस, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। क्लियर हो गई बातें। अब आइए थोड़ा सा मैं हिंदी में आपको विस्तार समझाने का प्रयास करता हूँ। तो जानते हैं भाई कि आखिरकार क्या physical education का सिलेबस क्या है। Physical education and yoga, ये आपके पेपर का नाम है। क्या नाम है भाई? Physical education and yoga आपके पेपर का नाम है, ठीक है, यानी शारीरिक शिक्षा और योग हिंदी में बोलेंगे। Co curricular course second year fourth semester का यह सिलेबस है और B A B S C B Com B S C A G B S C home science के लिए इंपॉर्टेंट है। सभी विश्वविद्यालयों में यही है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। सिलेबस मैंने यहाँ पर लिखा है हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में है, तो हिंदी का आप लोगों ने देखा, अंग्रेजी में भी आप लोगों ने देखा, मतलब अंग्रेजी में देखा, हिंदी में मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। आप लोगों के समक्ष यहाँ पर प्रस्तुत है शारीरिक शिक्षा और योग का सिलेबस को करिकुलर यानी अनिवार्य प्रश्न पत्र का समझने का प्रयास करते हैं और जानते हैं आखिरकार ये क्या है, ठीक है। इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे हम और जानेंगे कि आखिरकार किस तरीके से आपकी परीक्षा में प्रश्न आने वाले हैं। तो Objective टाइप के हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। B A B S C B Com second year fourth semester co curricular course दो हज़ार तेईस। पहली इकाई के अंतर्गत हमको पढ़ना है शारीरिक शिक्षा के बारे में, यानी कि शारीरिक शिक्षा क्या होती है इसके अर्थ को जानेंगे, शारीरिक शिक्षा के अर्थ को, शारीरिक शिक्षा की परिभाषा को पढ़ेंगे, शारीरिक शिक्षा का क्या उद्देश्य होता है उसको जानेंगे, इसका क्या एम है यानी लक्ष्य क्या है, उद्देश्य क्या है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। इसके बाद में शारीरिक शिक्षा के बारे में जो गलत धारणाएं फैली हुई हैं उन गलत धारणाओं के बारे में आपको बताने का प्रयास रहेगा हमारा।
इसके अलावा आधुनिक समाज में शारीरिक शिक्षा की क्या आवश्यकता है, इसको बताएंगे आपको, इसके महत्व पर चर्चा होगी और इसके कार्यक्षेत्र पर भी चर्चा होगी। इसके मॉडल पेपर भी, मॉडल पेपर में मैं लगातार दे दूंगा। जिस प्रकार से हमने first semester, third semester, second semester में आपके लिए मॉडल पेपर की व्यवस्था करी है, ठीक उसी प्रकार से हम समझने का प्रयास करेंगे, विस्तार से जानेंगे हर एक पहलू को, तो चिंता ना करिए, ठीक है। हम चर्चा कर लेंगे इन सभी मुद्दों पर। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन आपका, मतलब तो इसकी आवश्यकता को, आधुनिक समाज में शारीरिक शिक्षा की आवश्यकता को समझेंगे, इसके Importance यानी महत्व को जानेंगे और खास करके शारीरिक शिक्षा का यानी physical education का कार्य क्षेत्र कहाँ तक है इसके बारे में चर्चा करेंगे, यानी उसके स्कोप के बारे में भी हम जानने का प्रयास करेंगे। अगला पॉइंट जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है सामान्य शिक्षा के साथ शारीरिक शिक्षा का क्या संबंध है, इसको समझेंगे। सामान्य शिक्षा के साथ शारीरिक शिक्षा का कैसा संबंध रहा है, उन दोनों के बारे में हम विस्तार चर्चा करेंगे। इसके अलावा हमको क्या पढ़ना है भाई, हम पढ़ेंगे आगे स्वतंत्रता से पहले भारत में शारीरिक शिक्षा कैसी रही है, फिर उसके बाद में स्वतंत्रता के बाद में खास करके भारत की स्थिति कैसी रही शारीरिक शारीरिक शिक्षा के मामलों में, उसको भी हम जानने का प्रयास करेंगे। फिर उसके बाद में हम इकाई दो में प्रवेश करेंगे। इकाई दो की अगर बात की जाए तो इकाई दो के अंतर्गत हम क्या जानेंगे भाई, इकाई दो के अंतर्गत हम स्वास्थ्य और फिटनेस, मतलब कि स्वास्थ्यता जिसको बोलते हैं फिटनेस, कल्याण बोलते हैं वेलनेस को, तो स्वस्थता और कल्याण के बारे में जानेंगे, यानी अंग्रेजी में बोले तो फिटनेस एंड वेलनेस के बारे में चर्चा करेंगे। इसकी अवधारणा यानी इसके अर्थ को समझेंगे, मीनिंग को समझेंगे, परिभाषा को जानेंगे, फिटनेस और वेलनेस के अर्थ को, परिभाषा को, इन दोनों के महत्व को, ठीक है। फिटनेस के जो तत्व हैं या घटक हैं उन घटकों के बारे में चर्चा करेंगे। इसके अलावा फिटनेस और तंदुरुस्ती को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं उन कारकों के बारे में भी हम चर्चा करेंगे, ठीक है। इसके अलावा अगला जो पॉइंट आपका है वज़न प्रबंधन। वज़न प्रबंधन क्या होता है सबसे पहले इसको समझेंगे। वज़न प्रबंधन किसे कहते हैं इसको जानेंगे। इसके अलावा मोटापे का क्या अर्थ होता है इसको समझेंगे, मोटापे की परिभाषा जानेंगे, मोटापे का क्या कारण होता है और मोटापे के कारण से कौन-कौन सी बीमारियां होती हैं इन चीज़ों को जानेंगे। मोटापे का प्रबंधन कैसे करना है, कैसे मोटापे से बचना होता है इसको भी चर्चा करेंगे हम। इसके अलावा मोटापे के कारण स्वास्थ्य समस्याएं जो फैलती हैं उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। इसके अलावा जीवन शैली किसे कहते हैं इसको जानेंगे हम, ठीक है। ये भी आपके सिलेबस में है, आपको पढ़ना पड़ेगा। तो ये सब आपका Co-curricular कोर्स में ही आपको पढ़ना पड़ेगा। जिस प्रकार से आपने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा, क्या फर्स्ट सेमेस्टर में आपने पढ़ा था फूड न्यूट्रिशन एंड हाइजीन, आपने सेकंड सेमेस्टर में पढ़ा था फर्स्ट एड एंड हेल्थ, आपने थर्ड सेमेस्टर में पढ़ा क्या भाई, थर्ड सेमेस्टर में पढ़ा आपने क्या पढ़ा, थर्ड सेमेस्टर में आपने environmental studies and human values पढ़ा। अब थर्ड मतलब फोर्थ सेमेस्टर में आपको क्या पढ़ना है, आपको पढ़ना है जो है physical education and yoga, यानी कि शारीरिक शिक्षा और यो, योगा, ठीक है। देखिए जीवन शैली किसे कहते हैं इसको जानेंगे, जीवन शैली के अर्थ को, उसकी परिभाषा को, जीवन शैली की, जीवन शैली का क्या महत्व होता है इसको जानेंगे। और इसके अलावा जीवन शैली को प्रभावित करने वाले जो बहुत सारे कारक हैं, फैक्टर इफेक्टिंग्स ऑफ जीवन शैली, लाइफ स्टाइल, तो उसके बारे में चर्चा करेंगे हम। अंग्रेजी में मैं आपको सिलेबस ऑलरेडी बता चुका हूँ, पिछले सात मिनट के अंदर मैंने उसको बताया था अंग्रेजी वाले को, और फिर मैंने हिंदी के लिए आपको प्रेफर किया था कि भाई हिंदी में मैं आपको बताऊँगा, ठीक है।
अगला पॉइंट आपका है स्वास्थ्य जीवन शैली को बनाए रखने में शारीरिक गतिविधि की क्या भूमिका होती है। तो इस गतिविधि मतलब कि जो खास करके शारीरिक गतिविधियां जो हम लोग काम करते हैं या व्यायाम करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उसकी स्वास्थ्य खास करके स्वस्थ रहने में उसकी क्या भूमिका होती है। खास करके जो व्यक्ति काम करता है, किसान होता है, उसको बीमारियाँ थोड़ी कम होती हैं। खास करके शहरों में जो लोग बैठे रहते हैं ज़्यादा कुछ, उन्हीं को शुगर और तमाम प्रकार की बीमारियाँ आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। और तीसरा जो आपका इकाई है उसके अंतर्गत हमको पढ़ना है भाई किसके बारे में, योग और ध्यान के बारे में। योग क्या होता है और मेडिटेशन, अंग्रेजी में मेडिटेशन बोलते हैं ध्यान को। तो ध्यान और योग क्या होता है, इसमें क्या अंतर होता है, क्या समानताएं होती हैं, इन चीज़ों को चर्चा करेंगे। योग का ऐतिहासिक पहलू पर हम जानेंगे कि योग का ऐतिहासिक महत्व क्या है, इतिहास में किस प्रकार से योग का महत्व था और आज क्यों योग का एक प्रकार से महत्व बढ़ता जा रहा है, और उस क्षेत्र में बाबा रामदेव का योगदान तो बहुत अधिक मात्रा में है ही, ठीक है। इसके अलावा योग की परिभाषा, योग किसे कहते हैं, योग कितने प्रकार का होता है, योग का कार्य क्षेत्र कहाँ तक है, ठीक है, योग का क्या महत्व है, ये सब समझेंगे हम। इसके अलावा मानसिक स्वास्थ्य के मतलब मानसिक स्वास्थ्य और मूल्य शिक्षा के लिए मतलब कि इसके साथ योग संबंध कैसा रहा है, मतलब कि योग का संबंध मानसिक स्वास्थ्य से कैसा रहता है, मूल्य शिक्षा से कैसा रहता है, तो मानसिक स्वास्थ्य और मूल्य शिक्षा के संबंध में योग को हम पढ़ने का प्रयास करेंगे। इसके अलावा शारीरिक शिक्षा और खेल के साथ योग का हम संबंध देखेंगे कि आखिरकार physical education में और खेल में क्या योग भूमिका निभाता है योग, ठीक है। और योग के और शारीरिक शिक्षा के और खेल के इन सभी के संबंध भी हम देखेंगे। इसके अलावा अगला पॉइंट हमको पढ़ना है आसन की परिभाषा। आसन किसे कहते हैं, तो आसन की परिभाषा देखेंगे। आसन और शारीरिक व्यायाम के बीच में क्या अंतर होता है, इस अंतर को चर्चा करेंगे। वैसे Objective में प्रश्न पूछेगा तो Objective के हिसाब से मैं चर्चा करने का प्रयास करूंगा ताकि आप आसानी से हर एक पॉइंट को समझें और अपनी परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त कर सकें, ठीक है। वैसे इसका नंबर आपका जुड़ेगा नहीं, लेकिन इसको पास करना अनिवार्य होता है, जरूरी होता है सभी छात्र छात्राओं के लिए। अगला है आपका प्राणायाम की परिभाषा और वर्गीकरण बताइए। प्राणायाम किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा बतानी है आपको और वर्गीकरण के बारे में चर्चा करनी है। प्राणायाम कितने प्रकार का होता है, प्राणायाम किसे कहते हैं, उसको बताना था। इसके अलावा अगला हमको चर्चा करनी है प्राणायाम और गहरी श्वास के बीच में क्या अंतर होता है, गहरी सांस किसे कहते हैं और प्राणायाम किसे कहते हैं, इन दोनों के बीच क्या अंतर होता है, इसको चर्चा करनी है। इसके अलावा व्यवहारिक चीज़ों में जैसे कि कुछ प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, जैसे कि आसन किसे कहते हैं, सूर्य नमस्कार क्या है, भुजंग क्या है, आसन मतलब भुजंग आसन क्या है, नौकासन क्या है, हलासन क्या है, वज्रासन क्या है, पद्मासन क्या है, शवासन क्या है, मकरासन क्या है, मकरासन, धनुरासन क्या है, ताड़ासन क्या है, इन सभी के बारे में इनकी परिभाषाओं को इनके बारे में चर्चा करने का प्रयास करेंगे। इसके अलावा प्राणायाम के बारे में हमको पढ़ना, प्राणायाम क्या होता है और खासकर प्राणायाम जो है अनुलोम और विलोम के संदर्भ में हमको देखना है। अनुलोम क्या होता है और विलोम क्या होता है, इसको जानेंगे। ये सब योग के पार्टी होते हैं, योग के ही भाग हैं ये सब, तो इन सभी के बारे में हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे, ठीक है।
आगे जो आपका आता है अगला जो आपकी इकाई है जिसके अंतर्गत हमको क्या पढ़ना है भाई, अगली इकाई जो है आपकी चौथी इकाई जिसके अंतर्गत हमको क्या पढ़ना है आप देखेंगे। चौथी इकाई में हमको भारत के कुछ पारंपरिक खेल हैं, उन खेलों के बारे में जानना है। पारंपरिक खेल किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा क्या है, इसका अर्थ क्या है, इसका प्रकार क्या है, इन चीज़ों को जानेंगे। खास करके गिल्ली डंडा क्या, गिल्ली डंडा के बारे में, कंचे जो खेलते हैं हम लोग उनके उसके बारे में, स्टापू गुट्टी जो खेलते हैं हम लोग, इन सभी के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। ठीक है, सब पारंपरिक खेल हैं जो बच्चे शुरुआत से ही खेलते हैं। अगला है पारंपरिक खेलों का क्या महत्व होता है और इसका लाभ क्या क्या होता है, इसको भी हम समझेंगे। इसके अलावा पारंपरिक खेलों को कैसे डिजाइन किया जाता है या कैसे डिजाइन करना चाहिए, इन चीज़ों पर भी हमारी दृष्टि रहेगी और इनको हम विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे। तो एक बार जितने भी लोग देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इसी प्रकार से मैं आपके समक्ष वीडियो लाता रहूँगा और चर्चा करता रहूँगा इन समस्त मुद्दों पर। अगला पॉइंट है शारीरिक शिक्षा में मनोरंजन की क्या भूमिका होती है, इसको बताएं। बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक है, इसको चर्चा करना परम आवश्यक है, चर्चा मैं करूंगा। अगला पॉइंट हमको पढ़ना है मनोरंजन के बारे में कि मनोरंजन किसे कहते हैं, मनोरंजन का अर्थ क्या है, मनोरंजन की परिभाषा कैसे दे सकते हैं। इसके अलावा मनो जो है रंजन जो होता है, मनोरंजन का दायरा यानी कि मनो मनोरंजन का जो स्कोप है यानी विषय क्षेत्र है उसके बारे में जानेंगे। मनोरंजन का क्या महत्व होता है, उनके महत्व पर भी हम चर्चा करेंगे। इसके बाद में हम आगे चल करके अगली का मतलब अगले चैप्टर्स की ओर बढ़ेंगे। अगले चैप्टर्स में हम मनोरंजन के सामान्य सिद्धांतों पर फोकस करेंगे। इसके अलावा मनोरंजक गतिविधियां जो होती है उनके प्रकार कितने होते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। इसके अलावा नेक्स्ट जो आपका लास्ट टॉपिक है वो है aerobics and Zumba fit India movement जो रहा है, इसके बारे में चर्चा करने का प्रयास करेंगे। तो इस प्रकार से ये आपका सिलेबस था जो कि हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में मैंने आपको बता दिया। तो हमारे BA/BSc वाले, B.Com वाले या B.Sc AG, B.Sc home science वाले, बीए वाले सभी छात्र छात्राओं के लिए महत्वपूर्ण हो जाएगा। क्योंकि हिंदी में अगर आप हिंदी माध्यम है आपका तो हिंदी और अंग्रेजी माध्यम है तो अंग्रेजी, चूँकि हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में आपका पेपर आता है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो दोनों भाषाओं में मैंने आपको सिलेबस बता दिया है। अब इसके इसके भी चैप्टर्स पर या इकाइयों पर मैं चर्चा कर दूंगा, ठीक है। और बाकी मॉडल पेपर इसके बहुत सारे दे दूंगा, उसी मॉडल पेपर को अगर आप देख लेंगे तो आपको आसानी होगी। मॉडल पेपर में ही हम एक हर एक पॉइंट को समझते हुए आगे बढ़ेंगे और जानेंगे हर एक चीज़ के बारे में, ठीक है। चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं है। ये Co-curricular कोर्स है आपका अनिवार्य प्रश्न पत्र, जिस प्रकार से आपने फर्स्ट सेमेस्टर में फर्स्ट एड एंड हेल्थ देखा, सेकंड सेमेस्टर में मतलब कि फर्स्ट सेमेस्टर में food nutrition and hygiene, second semester में first aid and health, third semester में environmental studies and human values, उसी प्रकार से फोर्थ सेमेस्टर में आपको पढ़ना है Co-curricular कोर्स में खास करके physical education and yoga, ठीक है। तो इसके बारे में चर्चा आज मैंने कर दी सिलेबस के बारे में। जल्द ही इसका मॉडल पेपर देने का प्रयास करूंगा। और बाकी सब्जेक्ट यानी लगभग जियोग्राफी का सिलेबस हो चुका है, होम साइंस का सिलेबस मैंने दे दिया है, ठीक है, हिंदी का सिलेबस, सोशियोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, इन सभी का सिलेबस हो चुका है। शिक्षा शास्त्र का, दोनों हिस्ट्री का यानी कि एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री, सभी का सिलेबस मैंने भी दे दिया है। तो आप सभी लोग इन सिलेबस को देख लीजिएगा। और इसके अलावा जो भी आपके पाठ्य मतलब बच रहे हैं सिलेबस इकोनॉमिक्स या फिर अन्य सिलेबस मतलब की सब्जेक्ट के, philosophy, psychology, Sanskrit, English, इन सभी के सिलेबस मैं जल्दी दे दूंगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा, ओके। तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट चाहें तो ले लीजिए, नहीं तो मैं इसका एक प्रकार से इसका जो है आप स्क्रीनशॉट अगर लेना चाहें तो ले सकते हैं। बाकी मैं इसका पीडीएफ जो होगा मैं सेंड करने का प्रयास करूंगा, अपने चाहे ऐप पर मैं सेंड कर दूं इसका पीडीएफ और चाहे आपको टेलीग्राम पर सेंड कर दूं, ठीक है। तो आप कहीं से भी इसको देख सकते हैं, लेकिन अभी नहीं सेंड करूँगा, कुछ दिनों में मैं सेंड कर दूँगा इसको, ठीक है। चलिए वैसे मैं जल्द ही सेंड कर दूंगा, कोई चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं है। अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं जल्दी सेंड कर दूंगा। आप लोग कमेंट करिएगा तो मैं जल्दी इसके सिलेबस को सेंड कर दूंगा ताकि आप आसानी से देख पाएँ। वैसे वीडियो देख लीजिएगा तो आपको ज़्यादा बेटर तरीके से समझ में आ जाएगा कि भाई हमको क्या क्या पढ़ना है, कैसे समझना है, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए, और सभी सब्जेक्ट के वीडियोज़ को आप ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। और ये चार इकाइयों के माध्यम से खास करके बहुत सारे Objective प्रश्न बनेंगे, तो इन्हीं Objective प्रश्नों के साथ मैं सौ सौ प्रश्न के जो मॉडल पेपर होंगे वो तैयार करूंगा और आपके समक्ष लाइव आऊँगा और आप आसानी से उन प्रश्नों के उत्तर दीजिएगा और एक प्रकार से अच्छे तरीके से आपकी तैयारी हो जाएगी। आपने देखा होगा कि विभिन्न विश्वविद्यालयों के क्वेश्चन पेपर भी होते हैं तो मैं सॉल्व करवा देता हूँ। जैसे ह्यूमन वैल्यूज़ का मैंने लगभग सभी विश्वविद्यालय के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवा दिया है। तो इसी प्रकार से आपके थर्ड मतलब जो फोर्थ सेमेस्टर है इसके भी क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवाऊँगा और जल्द ही एक प्रकार से सभी के लिए मॉडल पेपर देने का प्रयास करूँगा, ठीक है। तो चिंता करने की आपको आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। Good night, I love you, बहुत बहुत धन्यवाद।